जो उनकी मनशा है कि डेमोकरसी को खतम करना अगर नहीं गये तो क्या होने वाला है और यहां तक कि 151 लोकों को सस्पेंट करके बहार जो निकाले यह पहला इंसिडेंट है यह सरकार ने प्रोच्छा देकर सस्पेंट करने के लिए लगे पीजेपी आज जो और मोधी जी मिनिस्टर समझ रहे है कि हमारे शिवाए हिंदुस्तान में और कोई भी नहीं हमी उकमत करने के लाइक है यह खुशी की बात है सभी ने युन्यानी मसली एक होकर आगे किस डंग से गटबंदन का का काम चलना चाहिए और लोकों के हित में सब मिलके किस डंग से अपने को एजिटेशन करना है या जो भी इशू से उसको उठाना है तो यह सारे देश में कम से कम आठ दस मीटिंग सभी मिलके करने का एक निर्णे हुआ और लोकों को यह मालूम करना जरूरी समझे कि गटबंदन के लोक अगर एक मंच पे नहीं आएंगे तो लोकों को इसके बारे में पूरा इसको जो उनको माहिती मिलना है या मालूमात होना है वो नहीं होगा इसलिए सभी ने माना और सभी लोक मिलके यह निर्णे लिये हैं यह एक बहुत अच्छी बात है कि हमारी मीटिंग कम से कम दो तीन गंटे चली दूसरा चीज जो हमारे एक सो बेचालिस लोक यमपीज अब तो एक सो एककाउन हो गए शायद तो इतने एमपीज को जो सदन के बाहर डाल कर सदन जो बीजेपी के सरकार चला रही है इसको कंडम करते हुए हमने एक रिजूलूशन पास किया कि ए अंडेमोकरिटिक है और लोकतंत्र के खिलाफ है और लोकतंत्र को अगर बचाना है तो हम सब लोग मिलके लड़ना होगा और इस लड़ाई के लिए सभी लोग तयार है और यह पहली बार है हिंदुस्तान के इधियास में डेमोकरिटिक एक प्रोसेस में कि जो मुद्दा हमने हाउस में उठाया था वो कोई गलत मुद्दा नहीं था वो मुद्दा यही था कि जो लोग सदन के अंदर आये वो कैसा आये और किसने उनको लाया और किस डंग से वो सब तरफ जाके स्लोगन दिये सबी किये लेकिन उनके जो मुद्दे थे वो लोग सबा में उन्होंने अपने आवाज से उठाया था हम पहले से भी यही कहे रहे हैं कि हो मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर सदन में आये जो घटनाए घटी है उसके बारे में सदन को अवगत कराईए मालुमात कराईए लोग सबा को और राज्य सबा को लेकिन उन्होंने नहीं माना मेरे को समझ में नहीं आता सदन इदर चल रहा है ये लोग आमदाभाद में बिल्डिंग इनॉकरेशन जाते हैं सदन इदर चल रहा है मोदी जी वो अपने कांसुल्सी में जाके घूमते हैं ये क्या है ऐसा कभी नहीं हुआ सदन यहां देश में रहे के और सभी तरफ अपने भाशन देने लगे लेकिन पार्नमेंट में क्यों नहीं आए लोकसभा राजसभा में क्यों नहीं आए तो ये जो उनकी मनशा है कि डेमोकरसी को खतम करना अगर नहीं गए तो क्या होने वाला को कौन पूछने वाला है और यहां तक कि 151 लोकों को सस्पेंट करके बहार जो निकाले ये पहला इंसिडेंट है कि देश में इतने लोकों को आज तक किसी ने सस्पेंट नहीं किया था ये सरकार ने प्रोच्टा दे कर सस्पेंट करने के लिए लगाए ये बरी बुरी बात है और इसके लिए हम लड़िंगे मैदान में जाएंगे और जो आज प्राइमिनिस्टर और हो मिनिस्टर समझ रहें कि हमारे शिवाय हिंदुस्तान में और कोई भी नहीं हमीं उकमत करने के लाइक है ये उनका समझ है इस समझ को खतम करने के लिए हम सब एक होए हैं एक होकर आज बहुत निर्णे लिए हैं एक तो एक सो एकावन लोकों के बारे में और दूसरा जो है सब मिलके सब मिलके प्रोटेस्ट करना और आल इंडिया प्रोटेस्ट बाविस तारिक को बाविस डिसंबर को ये जितने भी सस्पेंशन हो गए उनके बारे में ये चलेगा और तीसरी बात यह है कि जो इंडिया गट बंदन का एक मुद्दा है कि सभी लोग मिलकर काम करेंगे और सीट शेरिंग का भी हम मिलके पहले जिस जिस स्टेट में हमारे लोग हैं पहले वो लोग वहाँ पर एक दूसरे से समझोता करेंगे अगर कहीं दिक्कत है या कहीं अभी नहीं बन सकता उसके लिए फिर यहाँ पर हमारे जो इंडिया गट बंदन के नेता लोग है उसको वो डिसाइड करेंगे और बहुत से जगे जो हर एक पार्टी एक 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 जो है वो ठीक डंग से है अब चाहे वो तमिलनाडू में हो केरणा में हो करनाटक में हो या तेलंगाना में हो बिहार में हो जो मुद्दा है इसका यूपी में वो भी सुलच जाएगा और बाकी का दिली या पंजाब का है वो समस्या को भी किस डंग से सुल जाना ये भी बात में तही हो जाएगी तो ये हमने तई करके ये मीटिंग करा मुझे खुशी है कि इस मीटिंग के 28 पार्टी के नेतालों और सभी दिगज यहां जो बैटे हैं वो सभी ने कॉपरेट किया और कॉपरेट करके इस मीटिंग को एसेश भी बनाया इसलिए मैं उन सब को हार्दिक बदाई देता कि वो इस और भी आगे बढ़के देश में इस गटबंदन को मजबूत करके चलाएंगे इतना ही कहके मेरे दो शब्त को आप पूझने दूंगा हमने पहले सबी लोग जीत के आना है जीत के लिए क्या करना उसके बारे में हम सोचे कौन प्राइम इनिश्टर वरना ये बाद में की बात है यमपीज अगर नहीं है तो प्राइम इनिश्टर की बात करके क्या फाइदा है तो इसलिए हम पहले अपनी संख्या बढ़ाने के लिए एक होकर सभी लोग लड़के हम मैजॉरिटी लाने की कोशिश करेंगे और बिजेपी आज जो और मोधी जी बहुत इतना एक दो तीन एलेक्शन होने के बाद उनको तो इतना कमंड आया है कि अब देश में मेरे शिवाए कोई नहीं बचेगा या दुनिया में भी मैं एकी लीडर हूँ प्रचार करते हैं तो हम पहले जीतने की कोशिश करेंगे और एक होकर जीतेंगे